तो आस्ती संसदना बचेट 17 नो प्रारं मनेवड़ा प्रथान दरिंद्र मोदी एप पुर्वे करी रायाची संबोधन सीधाज जोईए रखने का सवभाग्य प्राप्त हो ये भारत के लोकतंत्र की गव्रव यात्रा की अत्यंत गरुमा पुर्ण घटना के रुप में देश इसे देख रहा है ये बजेट 17 है मैं देश वासियों को जो गारंटी देता रहा हूं क्रमा शहरुप से उन गारंटीयों को जमीन पर उतारना इस लक्ष को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं ये बजेट अमरित काल का एक महत्वपूंग बजेट है हमें पांच साल का जो आउसर मिला है आज का बजेट हमारे उन पांच साल के कारे की दिशा भी ताय करेगा और ये बजेट ट्वेंटी फोर्टी सेवन जब आजादी के सौ साल होंगे तब बिक्सित भारत का जो हमारा सपना है उस सपने को पूरा करने की मजबूत नीव वाला बजेट लेकर के हम कल देश के सामने आएंगे हर देश वासी के लिए एक गर्व की बात है कि भारत बड़ी एकोनमी वाले देशों में सबसे तेज गती से आगे बढ़ने वाला देश हैं गत तीन वर्षों में लगातार आठ प्रतिशद ग्रोथ के साथ एट परसेंट ग्रोथ के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं हम ग्रोव कर रहे हैं आज भारत में पॉजिटिव आउटलुक इन्वेस्टमेंट और पर्फॉर्मंस एक प्रकार से अपर्चुनिटीज़ी की पीक पर है ये अपने आप में भारत की विकास यात्रा का एक एहम पड़ाव है साथियों मैं देश के सभी सांसदों से किसी भी दल के क्यों नहों मैं आज आग्रह पुर्व कहना चाहता हूं कि हम गत जनवरी से ले करके हम लोगों के पास जितना सामर्थ था उर्थ सामर्थ को ले करके जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी जनता को जो बात बतानी थी बता दी किसी ने राह दिखाने का प्रयास किया किसी ने गुरुमरा करने का प्रयास किया लेकिन अब वो दोर समाप्त हुआ देश वाचियों अपना निरने दे दिया अब चुने हुए सभी सांसदों का कर्तव्य है सभी राजनितिक दालों की विशेज जिम्मेवारी है कि हमने दल के लिए जितनी लड़ाई लड़नी थी लड़नी अब आने वाले पांच वर्ष के लिए हमें देश के लिए लड़ना है देश के लिए जूजना है एक और नेक बन करके जूजना है मैं सभी राजनितिक दलों से भी कहूंगा कि आएए हम आने वाले चार साड़े चार साल दल से उपर उट करके सिर्फ और सिर्फ देश को समर्पित हो करके संसत के इस गरिमापूर्ण मंज का हम उप्योग करें जन्वरी ट्विंटी नाइन जब चुनाओं का वर्ष होगा आप उसके बाद जाएए मैदान में सदन के अभी उप्योग करना है कर लीजिए वो छे महिने जो खेल खेलने खेल लीजिए लेकिन तब तक सिर्फ और सिर्फ देश देश के गरीब देश के किसान देश के युवा देश की महिलाएं उनके सामर्थ के लिए उनको एमपावर करने के लिए जन भागीदारी का एक जन अंदोलन खड़ा कर करके 2047 के सपने को पूरा करने के लिए हम पूरी ताकत लगाएं मुझा आज बहुत दूख के साथ कहना है कि 2014 के बाद कोई सांसच पांच साल के लिए आए कुछ सांसचों को 10 साल के लिए मौका मिला लेकिन बहुत से सांसच ऐसे थे जिन को अपने खेत्र की बात करने का आउसर नहीं मिला अपने विचारों से सांसच को समर्द्य करने का आउसर नहीं मिला क्योंकि कुछ दलों की नकारात्मक राजनीती ने देश के संसत के महत्वपुर्ण समय को एक प्रकार से अपनी राजनीती विफलताओं को ढागने के लिए दुर्प्योग किया हूँ मैं सभी दलों से आगरहपुर्व कहता हूँ कि कम से कम जो पहली बार सदन में आए हैं ऐसे बहुत बड़ी संख्या में हमारे मानने साउसद है और सभी दल में हैं उनको आउसर दीजिए चर्चामों के विचारों को प्रगण करने का मोका दीजिए ज्यादा से ज्यादा और आपने देखा होगा कि पार्लामेंट के नए संसद गठन होने के बाद जो पहला संत्र था एक सो चालीस करोड देशवासियों ने बहुमत के साथ जिस सरकार को सेवा करने का हुकम किया है देशवासियों उसकी आवाज को कुछलने का और लोगत्रिक प्रयास हुआ दाइक गंटे तक देश के प्रधान मंत्री का गला गुंटने का उनकी आवाज को रोकने का उनकी आवाज को दबाने का लोग तांत्रिक परमपराओं में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसका कोई पस्चाताब तक नहीं है दिल में दर्द तक नहीं है मैं आज आगरपुर्वक कहना चाहता हूँ देश वाचियों ने हमें यहां देश के लिए भेजा है दल के लिए नहीं भेजा है यह सदन दल के लिए नहीं यह सदन देश के लिए है यह सदन सांसदों तक किस सीमा तक नहीं है 140 करोड देश वाचियों की एक विराट सीमा करके लिए है मैं अभी स्वाथ करता हूँ कि हमारे सभी मान्य सांसद पूरी तैयारी के साथ चर्चा को समर्द्द करेंगे कितने ही विरुद्व विचार होंगे विरुद्व विचार बुरे नहीं होते हैं नकारात्पक विचार बुरे होते हैं जहां सोचने की सिमाइश समाप्त हो जाती है देश को नकारत पक्ता की जरूत नहीं है, देश को एक विचार धारा, प्रगति की विचार धारा, विकास की विचार धारा, देश को नई उचाईयों पर ले जाने वाली विचार धारा से, हमें आगे बढ़ाना होगा, मैं पूरा यह आशा करता हूँ, कि हम लोगतंत्र के इस मंदिर का, भारत के इस सामान्य मानवी के आशा आकांग शाओं को पूर्ण करने के लिए, सकारात पगरूप से उप्योग क रेंगे, बहुत-बहुत धनवाद साथियों. तमाम संसदों साशक पक्ष ने विपक्ष साथे काम करें देश माते विचार करवानी जरूँछे, आगामी समयमा बहजर उगंतरीस ना वर्ष मा चुटणी आउशे त्यार राधनीती करवानी सला, विपक्ष ने आपी एक टकोर पर करी, एक सूचन पर कर्यू, कि संसद मा जिटली चर्चा मजबूत थाशे, एटलो देश नो विकास साथे, कार्ण कि आ अम्रुतकार नो बज़ेट रजू थावा जई रहूचे आउती काले, तेरे बहजर सुर्तालीस ना वीजन ने ध्यार मा राखी ने, बज़ेट भले एक वर्ष नो हुए, पर आगामी पांच वर्ष मांटे देश ने मजबूत करवानू, जे सरकार काम करी रहीचे ने, अम्रुतकार नेलीके बहजर सुर्तालीस सुदीनू आक्टू लक्ष नक्की करीने, महिलाओ, खेडुतो, गरीबो नो विचार करवामा आउशे, महत्व पोन सत्रनी शरुवात थवा जई रहीच त्यारे आउती काले, नाणा मंत्री निर्मलासी तरमाल, पोन कालीन नो बज़ेट रजु करशे।